अक्सर लोग गोवा घुमने की प्लानिंग तो कर लेते हैं लेकिन उन्हें ये पता नहीं होता कि इस बीच डेस्टिनेशन पर जाने के लिए उन्हें कैसे कपड़े पहनना चाहिए। अक्सर लोग यही सवाल करते हैं कि गोवा जाने पर उन्हें कैसे कपड़े पहनना चाहिए। कवर ड्रीसेस में वेकातान, पोचू और की मुनोस रख सकती हैं। ऐसी ड्रीसेस बहुत लाइट और एरी होती हैं जो एकदम गोवा के मौसम के अनुकूल होती हैं। अगर आप गोवा में बीज के पानी में एजोय करने की यूजना बना रही हैं तो आपको उस वक्त बिक्नी वस्विम सूट पहनने की जरूरत है। आप चाहें बिक्नी में असहज महसूस करती हैं तो आप हाई वैस्ट बिक्नी या फिर टैंक अनीज भी पहन सकती हैं। ध्यान रखें कि फैशन और वहां के अन्य लोगों को ये सब पहने हुए देखकर आप जबरदस्ती ये सब न पहने। बलकि वही पहने जिसमें आप स रहेज महसूस करती हो वही कपड़े पहने जो आपके शरीर पर सूट करता हो। जब समुद्र पर जाने की बात हो तो हमेशा ऐसे कपड़े पहनना चाहिए जो आसानी से सूख जाते हो। ऐसे में डेनिम शॉट्स बीच पर पहनना सबसे अच्छा है। क्योंकि ये न केवल आसानी से सूख जाते हैं बलकि गोवा की हीट को बीट करने के लिए डेनिम पैक करें। शॉट्स को आप गोवा के मार्केट से खरीद सकती है। अगर आप गोवा जा रहे हैं तो फॉर्मल शोट्स को साथ न ले जाएं। बलकि अगर आप सभी तरह कीड्रे से स्पहन लेती हैं तो आपको इस बीच डेस्टिनेशन पर जाने के लिए हेल्टर नेक स्पेगेटी और टैंक टॉप जरूर पैक करने चाहिए। अच्छी ब प्लाजो और जिपसी पेंट्स बेस्ट ऑप्शन है। थकान के बाद स्कर्ग काफी रिलेक्स एबल आउठिट है। यकीनन इसमें आखुद को काफी रिलेक्स महसूस करेंगी। ध्यान रखें कि गोवा में टाइट मिनी स्कर्ग साथ ले कर न जाएं। नमबर टो गोवा में शाम को पेहने जंप सूट। यहाँ पर आप शाम के समय खुद को फ्री और रिलेक्स रखने के लिए जंप सूट या प्ले सूट पेहन सकती है। गोवा में कई परियाटकों को शाम के वक्त जंप सूट पेहने देखा जा सकता है।